हेलो, नमस्कार and welcome back to the channel. कैसे हैं आप सब सब? अच्छा, इंडिया में क्या है, दो तरह की विस्कीज़ बनती है। एक तो क्या है, आ, सिंगल मॉल्ट की कैटेगरी है, जिसमें कि अमृत काफ़ी फेमस ब्रांड है, पूरे वर्ल्ड वाइड बहुत रिस्पेक्ट के साथ अमृत का नाम लिया जाता है। उसके बाद दूसरा पॉल जोन्स, इसके पास भी बहुत अमेजिंग पोर्टफोलियो है सिंगल मॉल्ट विस्की का और बहुत ही शानदार विस्की। रिसेंटली लॉन्च एक ब्रांड है इंद्री, जो कि काफ़ी कम समय में काफ़ी पॉपुलैरिटी गेन किया है। फिर one of the oldest Rampur single malt whisky, जो कि radico khaitan का ब्रांड है और वो भी काफ़ी प्रेस्टीजियस विस्की है। तो ये सारी हो गई सिंगल मॉल्ट विस्की। उसके बाद जो नेक्स्ट कैटेगरी है वो सीधा बजट विस्की की कैटेगरी है इंडिया में। उसमें भी ज़्यादातर जो विस्कीज़ है वो मोलेसिस बेस्ड विस्की है, जिसको कि इंडिया के बाहर विस्की कहा भी नहीं जाता है, क्योंकि मैंने पहले बताया है आप लोगों को, मोलेसिस से रम बनता है, विस्की नहीं बन सकता है। एनीवे, तो जो बजट Indian Whisky है उसकी पोजीशनिंग बस वो नशे के लिए पिया जाता है, उसमें टेस्ट और उसका अरोमा से कोई बहुत ज़्यादा लेना देना नहीं होता है। तो क्या है, बजट Indian Whisky और सिंगल मॉल्ट के बीच में एक बहुत बड़ा बाज़ार है, बहुत बड़ा मार्केट है Blended Scotch Whisky का या बर्बन विस्की का। और Blended Whisky वाला जो एक स्पेस है उसमें कोई Indian Whisky है ही नहीं, ठीक है। तो उस कैटेगरी की विस्की जब भी आपको पीनी होगी तो आपको इम्पोर्टेड विस्की विस्की की तरफ ही जाना पड़ेगा, जिसमें कि hundred Pipers, Black and White, Black Dog, Teachers, Ballantine's, तो इस तरह के ढेर सारे ब्रांड हैं। बट इससे कॉम्पीट करने के लिए we don't have any Indian brand. लेकिन आज हमारे पास है Royal Ranthambore Heritage Collection, जो कि इसको पोजीशन ही किया गया है Blended Scotch Whisky से कॉम्पीट करने के लिए। यूपी में इसकी प्राइस है 1650, जो कि आप समझिए hundred Piper, Black and White, Black Dog, इस सबसे कुछ 150 रुपये ज़्यादा प्राइस है। एनीवे, तो आज हम लोग इसको टेस्ट करेंगे, इसको प्रॉपरली रिव्यू करेंगे और आप लोग को बताते हैं ये Indian whisky blended Scotch whisky या बर्बन विस्की या फिर आयरिश विस्की के साथ कॉम्पीट कर पाता भी है या नहीं। अच्छा, इसके नाम पे अगर चर्चा करें हम लोग तो Royal Ranthambore, आप लोग को पता है Ranthambore is a national park जो कि राजस्थान में है, और ये नेशनल पार्क फेमस है टाइगर्स के लिए। आपको पता है टाइगर इंडिया का नेशनल एनिमल है, बीच में पोचिंग और हंटिंग के चलते टाइगर का पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा डिक्रीज़ हो गया था, जो कि बहुत चिंता का विषय था। लेकिन फिर गवर्नमेंट ने और डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन ने काफ़ी इनिशिएटिव लिया, स्टेप लिया और पिछले 10-15 साल से हम लोग देख रहे हैं कि टाइगर पॉपुलेशन जो है वो ग्रेजुअली इंक्रीज़ हो रही है, जो कि बहुत अच्छी बात है। तो this Royal Ranthambore Heritage Collection, ये जो Indian Whisky है, इसको डेडिकेट किया गया है टाइगर्स के लिए। आप सामने देखेंगे यहाँ पे टाइगर का मुंह बना हुआ है। अब बात करेंगे इसकी पैकिंग को। बहुत शानदार, बहुत प्रीमियम और अमेजिंग पैकिंग है। एक बात तो कहना पड़ेगा कि radico khaitan जो है वो प्रोडक्ट कैसा भी बनाए, उसकी पैकेजिंग, उसकी बॉटल और वो डिज़ाइन जो है वो अमेजिंग बनाता है। जैसे एग्जांपल के लिए rampur सिंगल मॉल्ट का ही आप अगर बॉटल डिज़ाइन देखें या फिर उसकी ओवरऑल पैकेजिंग देखें, टॉप नॉच क्वालिटी है, अमेजिंग क्वालिटी। तो आइए अब इसको अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं कि इसकी क्वालिटी कैसी है। Wow, so good looking. ये कुछ कुछ आपको जो जापानीज़ विस्की है ना, हिबिकी, उसका याद दिलाएगा ये बॉटल डिज़ाइन। यहाँ पे एक ये टाइगर का फ़ोटो बना है और कुछ क्यूआर कोड है जो कि इसका I think इसके बारे में इंफॉर्मेशन देगा। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है इसका ऊपर का ये ढक्कन। I don't know ये कॉक है क्या। नॉर्मली इस रेंज की विस्की में तो कॉक नहीं होता है। नहीं, कॉक नहीं है, बट ये काफ़ी प्रीमियम और काफ़ी गुड लुकिंग ये बनाया गया है। अच्छा, बॉटल के नीचे भी Royal Ranthambore की ब्रांडिंग है, ये इम्बोस किया हुआ। बॉटल की क्वालिटी भी अमेजिंग है, बहुत खूबसूरत, बहुत premium. Royal Ranthambore, M R P 1650। तो बहुत खूबसूरत bottle. From the fine heritage of whisky making comes the epitome of a master blender's craft, an ode to magnificent tiger and warrior king that ruled over the land. Royal Ranthambore is a rich symphony of taste, aroma and finish, and the majesty of Radico Khaitan is now yours to experience. Okay, तो ये बहुत ही शानदार पैकिंग और ये ऊपर का ढक्कन इसका, this is of metal not plastic. चलिए इसको पोर करते हैं।
Very nice flowing. अच्छा, ये आजकल Indian व्हिस्कीज़ में एक फैशन चल गया है कि वो टेस्ट प्रोफाइल और अरोमा इन सब के बारे में कि नोज़ पे कैसा फील होगा, पैलेट पे कैसा लगेगा, फिनिश कैसा होगा, ये सारा लिखना स्टार्ट कर दिया है। बट एक्चुअल क्या इंग्रेडिएंट्स आप यूज़ कर रहे हैं, क्या इसका मेकिंग प्रोसेस है, इस तरह का अल्कोहल आपने इसमें ब्लेंड किया है, इसके बारे में कुछ ज़्यादा जानकारी होता नहीं है। हालांकि एक अच्छी चीज़ है इंडियन गवर्नमेंट का जो कायदा कानून है उसके हिसाब से क्या है, इंग्रेडिएंट्स एक मेंशन करना मस्ट है। तो यहाँ पे इंग्रेडिएंट्स में क्या लिखा गया है, demineralised water, grain neutral spirit, imported blended malt scotch, natural colour 150A। Ingredients पढ़ के आपको ये नहीं समझ में आएगा कि एक्चुअली Royal Ranthambore में या फिर 8 PM में या इंपीरियल ब्लू में क्या डिफरेंस है, क्योंकि इंग्रेडिएंट्स सेम इसमें भी वही लिखा गया है जो कि एक सबसे सस्ती विस्की में लिखा होता है। Demineralised water, grain neutral spirit, imported scotch malt और नेचुरल कलर 150A। बाकी जानकारी तो है नहीं। तो, तो अब सीधा आते हैं हम लोग नोजिंग एंड टेस्टिंग पे। उसके पहले ज़रा सा एक कलर चेक कर लिया जाए इसका। तो कलर में इनका कहना है golden with a tint of amber, तो वो एम्बर मेरे को नज़र नहीं आ रहा है, ये I think light gold colour है और इसकी कंसिस्टेंसी I think थोड़ा ज़्यादा होना चाहिए। चेक करते हैं। यस, तो इसकी कंसिस्टेंसी को आप मीडियम कह सकते हैं। विस्कोसिटी ठीक ठाक है, लेग बनाता हुआ नीचे आ रहा है। तो ये कलर एंड कंसिस्टेंसी की बात हो गई। अभी आ, इसका अरोमा चेक करते हैं। यंग अल्कोहल का जो स्मेल होता है वो सबसे पहले मेरे को समझ में आया है इसमें, जो कि अच्छी बात नहीं है इस प्राइस की विस्की के लिए। उसके अलावा फ्लोरल नोट्स है, थोड़ा सा सिट्रस डेफिनेटली एक नोट आ रहा है और थोड़े से ड्राई फ्रूट का, बट बीच बीच में यंग अल्कोहल का मतलब ग्रेन स्पिरिट का जो स्मेल है वो बीच से आपको उभर करके मिलेगा, जो कि I think होना नहीं चाहिए था इसमें। तो मेरे को लगता है इसमें जो एजिंग जो इसकी हो रही है उसमें ज़रा फिनिश का इशू है। तो I hope कि आगे चल के ये लोग इसको ओवरकम करेंगे। चलिए सीधा टेस्ट पे आते हैं।
स्ट्रॉन्ग है, एक पंच है इसमें, बट दो डिफरेंट टाइप का फ्लेवर एक साथ फील होता है। आपको एक प्रॉपर मॉल्ट विस्की वाला भी एक टेस्ट मिलता है और फिर बीच में आपको वो ग्रेन स्पिरिट का टेस्ट आ जाता है। फिर से चेक करते हैं। जो मॉल्ट विस्की का टेस्ट है वो शानदार है, अमेजिंग है, बहुत बहुत बढ़िया। लेकिन जो इसमें ग्रेन विस्की जो मिक्स किया गया है वो उस मॉल्ट विस्की के टेस्ट को स्पॉइल कर रहा है। नॉर्मली क्या होता है, आप कोई बहुत शानदार सिंगल मॉल्ट विस्की ले लें, आप उसमें अगर कोई मोलेसेस वाला भी विस्की ऐड कर देंगे तो उसका मॉल्ट विस्की का अपना टेस्ट वो कंटिन्यू रहता है और बीच-बीच में आपको वो मोलेसेस वाला विस्की का टेस्ट आता रहेगा, जो अच्छा नहीं। इसको ओवरकम करने के लिए नॉर्मली ब्लेंडिंग के बाद फिर से अगर विस्की को कुछ एक आध साल के लिए अगर एज कराया जाए तो वो टेस्ट जो है वो अच्छे से ब्लेंड हो पाता है। मेरे को क्या लग रहा है, ब्लेंडिंग के बाद इसको प्रॉपरली एज नहीं कराया गया है, इसलिए दो डिफरेंट डिस्टिंक्ट टेस्ट। एक तो स्कॉच मॉल्ट का जो टेस्ट आ रहा है वो अमेजिंग है, बहुत शानदार है, लेकिन उसी के बीच में से एक यंग अल्कोहल का टेस्ट भी झांकता रहता है, जो कि होना नहीं चाहिए वैसा। मैं अगर इसके अभी के टेस्ट की बात करूं तो अभी भी इसमें जो एक जो इसका बेस जो टेस्ट आ रहा है वो स्कॉच मॉल्ट का टेस्ट आ रहा है, और उसको आप अगर कंपेयर करें तो कोई भी एंट्री लेवल जो Blended Scotch Whisky है उससे बेटर टेस्ट है इसका। लेकिन वही बीच-बीच में एक आपको यंग न्यूट्रल स्पिरिट का एक टेस्ट मिलता है जो कि स्ट्रॉन्ग भी है, वो थोड़ा सा हार्श भी लगता है, तो वो एक इसका नेगेटिव पॉइंट है जिस पे कि I think company को काम करना चाहिए। जो मॉल्ट का टेस्ट है वो अमेजिंग है, मैंने बताया आपको, उसमें बहुत सारे लेयर्स हैं। आ, कुछ हनी का टेस्ट है, कुछ बटर का टेस्ट है, कुछ बटर स्कॉच के जैसा टेस्ट है, या फिर ड्राई फ्रूट का डेफिनेटली टेस्ट आ रहा है। तो ओवरऑल जो आ, कुछ टॉफ़ी चॉकलेट उस तरह का भी टेस्ट मिलता है। तो डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स हैं उसके, वो बहुत शानदार है और साथ ही साथ बहुत ज़्यादा माइल्ड नहीं है, एक पंच है इसमें, एक स्ट्रांगनेस है और मज़ेदार है।
क्या बेस्ट तरीका है इसको पीने का? कुछ मिक्स मत कीजिए, बस ऐसे ही पीजिए। मेरे को लगता है कुछ भी इसमें मिक्स करेंगे तो इसका टेस्ट को आप और ख़राब करेंगे, अच्छा नहीं कर पाएंगे, क्योंकि जो स्कॉच मॉल्ट जो इसमें यूज़ किया गया है I think वो अमेजिंग क्वालिटी का है और मज़ा आ रहा है पीने में। अच्छा, मैं एक बात बताऊं आपको, जब मैंने फर्स्ट टाइम स्निफ किया था इसको तो अनएज्ड अल्कोहल का एक मेरे को थोड़ा सा हिंट मिला था, वो थोड़ा स्ट्रॉन्ग था, वो अच्छा नहीं लगा था मेरे को, बट अब मेरे को वो फील नहीं हो रहा है। और इवन टेस्ट में भी वो यंग अल्कोहल वाला टेस्ट जो है वो अब काफ़ी कम फील हो रहा है। तो इसमें दो बात हो सकती है। नंबर वन की बॉटल खोलने के बाद मैंने इसको ज़्यादा टाइम नहीं दिया थोड़ा ब्रीथ करने के लिए, एक वो पॉइंट हो सकता है। और दूसरा क्या है कि मेरा पैलेट भी जो है एक पेग पीने के बाद थोड़ा सा इसके हिसाब से एडजस्ट हो गया है। तो अभी जब मैं इसका सिप ले रहा हूँ तो मेरे को बिल्कुल भी फील नहीं हो रहा है कि इसमें कोई ग्रेन स्पिरिट भी एडेड है। वेरी गुड। मतलब इतना डिफरेंस है, मैं आपको बताऊं कि अगर फर्स्ट सिप के साथ अगर मैं इसको टेस्ट में सेवन पॉइंट देता तो अभी मैं इसको टेस्ट में कम से कम एट एंड हाफ पॉइंट दूंगा, क्योंकि सरप्राइजिंगली मतलब ऐसा ये फर्स्ट टाइम हो रहा है मेरे साथ कि फर्स्ट सिप के टाइम पे इसका जो टेस्ट मिल रहा था और अभी जो टेस्ट आ रहा है इसमें ज़मीन आसमान का अंतर है। इतना ह्यूज डिफरेंस और इतने पाँच सात दस मिनट के टाइम डिफरेंस पे ये अमेजिंग है। और मैं कह रहा था कि इसमें कुछ मिलाने की ज़रूरत नहीं है, डेफिनेटली I mean it, कुछ मत मिलाइए इसमें, नथिंग, कुछ ब्लेंड करने की ज़रूरत नहीं है, बस ग्लास में पोर कीजिए और सीधा एंजॉय कीजिए। आप सबको फिर से एक बार बोलूँगा, फर्स्ट सिप के ऊपर इसको प्लीज़ जज मत कीजिएगा, इसको एक सेकंड पेग इसका ज़रूर बनाइएगा और उसके बाद फिर जज कीजिएगा कि ये आपको पसंद आया या नहीं। तो I hope I am done with this review. आप लोग को समझ में आ गया होगा कि ये किस तरह की विस्की है।
रिकमेंड करना चाहिए कि नहीं? डेफिनेटली मैं रिकमेंड करूँगा। अगर आप entry level Scotch whisky consume कर रहे हैं तो इसको एक ट्राई ज़रूर दीजिए। वैसे भी इंडियन ब्रांड है और मेरे को लगता है कि आपको पसंद आएगा ये विस्की। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, शेयर कीजिए वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ। मिलेंगे फिर ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव और अमेजिंग वीडियोस में। तब तक take very good care of yourself. Bye bye.